लेसन नंबर 4। अब हम Repeated Linear Factors को डिस्कस करेंगे। इसका जो मेथड है थोड़ा सा डिफरेंट है, लेकिन पहला जो मेथड हमने डिस्कस किया उसी की थोड़ी सी एक्सटेंशन है। इसमें Linear Factors होंगे बट वो रिपीट हो रहे होंगे। ये देखें, 1 over x minus one whole square into x minus two. तो आप देख रहे हैं एक्स माइनस वन के ऊपर पावर 2 आ गई है, तो 2 पावर का मतलब ये है कि दो बार रिपीट हो रहा है। ये है x square plus seven x plus eleven over x plus two whole square x plus three. यहाँ पर एक्स प्लस टू रिपीटेड है। ये क्वेश्चन है एक्सरसाइज 4.2 का, क्वेश्चन नंबर 1। एक्सरसाइज 4.1 जो है वो केस नंबर 1 था, अब जो 4.2 है केस नंबर 2 होगा। X square minus three x plus one over x minus one whole square into x minus two. जो फ्रैक्शन हमें गिवन है ये क्लियरली बात है कि ये proper फ्रैक्शन है, improper नहीं है, क्योंकि ऊपर पावर है 2, नीचे पावर है 3, क्योंकि x minus one whole square है और साथ में एक और एक्स मल्टीप्लाई हो रहा है, तो एक्स पावर 3 हासिल होगी अगर उसको सॉल्व कर लिया जाए डिनोमिनेटर को। अब ये केस नंबर 2 है, इसका जो सोल्यूशन होगा वो इस तरह से है। देखें, x square minus three x plus one over x minus one whole square x minus two. अब देखा जाए तो ये चीज़ रिपीट हो रही है, तो Linear Factors को हमेशा एक ही कांस्टेंट के तहत लेकर चलते होते हैं। तो x माइनस वन आएगा, फिर इसकी पावर 1 आ जाएगी, यानी कि पावर 1 शो करने की ज़रूरत नहीं है, अंडरस्टूड है। तो b over x minus one यहाँ पावर शो करनी पड़ेगी, और प्लस है capital C over x minus two. देखा जाए तो रिपीट जब होगा तो बेसिकली अब तीन फैक्टर्स हो गए हैं, क्योंकि रिपीट हो रहा है एक फैक्टर दो दफ़ा, तो तीन कॉन्स्टेंट्स आएंगे। अगर चार फैक्टर्स होंगे चार कॉन्स्टेंट्स, पांच फैक्टर्स होंगे पांच कॉन्स्टेंट्स। यहाँ तीन फैक्टर्स हैं, एक की पावर 2 है तो तीन फैक्टर्स और तीन कॉन्स्टेंट्स। तो एक दफ़ा पावर 1 लिखे, सेकंड टाइम पावर है 2 लिख दिया। अगर क्यूब होता पर एक दफ़ा पावर लिखते 1, सेकंड टाइम पावर 2, थर्ड टाइम पावर है 3 करते उसको।
तो अब ऐसा करते हैं कि एलसीएम का भी हो सकता है, लेकिन अगर इस पूरे फ्रैक्शन को उठा के, इस पूरे हिस्से को उठा के उस तरफ ले, उस तरफ ले जाएं, इस पूरे हिस्से को उठा के उस तरफ पहुंचा दें, तब भी काम हो सकता है। तो क्या बनेगा देखें ज़रा, इधर क्या रह जाएगा, x square minus three x plus one, इधर आएगा x minus one square x minus two plus b over x minus one square और plus c over x minus two. Left hand side में जो फ्रैक्शन थी उसका जो डिनोमिनेटर था वो चूंकि इधर डिवाइड हो रहा है पूरे का पूरा हिस्सा, हमने उसको जो शिफ्ट कर दिया तो वहां सारे के साथ जाके क्या हो गया, मल्टीप्लाई हो गया। अब अंदर तीन अलग अलग चीज़ें हैं, तीन अलग अलग फ्रैक्शंस हैं, तो वो तीनों से अलग अलग मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो कैसे लिखेंगे, इधर आएगा x square minus three x plus one और इधर क्या आएगा, मल्टीप्लाई कर दें एक्स माइनस वन स्क्वायर और एक्स माइनस टू। अंदर क्या आएगा देखें, a over x minus one, इसकी पावर है वन, ये देखें यहां पावर है वन और यहां पर भी पावर वन ही होगी। अच्छा नेक्स्ट क्या है देखें, वहां जगह थोड़ी कम है तो मैं इसको यहां लिखता हूं plus x minus one power two x minus two और b over x minus one power two और प्लस यहां पर x minus one power two x minus two c over x minus two. ये तीसरी चीज़ भी आ गई। अब होगी कैंसलेशन। यहां देखें इधर पावर वन है तो इधर कैंसिल होकर पावर वन रह जाएगी, टू थी वन रह गया। इधर पावर टू है, ये सारे का सारा कैंसल, ये एक्स माइनस टू कैंसल, तो होगा क्या, देखें x square minus three x plus one is equal to x minus one x minus two into a plus x minus two into b plus x minus one square into c. अब इसको कोई नाम दे दें, यहाँ देखें ज़रा, ये जो हमने इसको लिखा था यहाँ पर, अगर इसको नाम दे दिया जाए, फॉर एग्जांपल इसको कह दिया जाए वन, तो इसको हम कह सकते हैं टू। अब अब यहाँ पर हमारे पास तीन कांस्टेंट्स आ गए हैं। पहला कांस्टेंट है ए, कैपिटल ए, दूसरा है कैपिटल बी, तीसरा है कैपिटल सी। अब देखना यह है कि डायरेक्ट जिस तरह हमने पहले करते रहे, पिछले दो सवालों में हमने किया, वो डायरेक्टली कौन से चीज़ें ऐसी हैं जिनकी उनकी वैल्यू आ सकती है। हो सकता है कैपिटल ए की वैल्यू डायरेक्ट आ जाए, कैपिटल बी की, कैपिटल सी की, तो चेक करना पड़ेगा। देखें कैपिटल ए में दोनों फैक्टर्स आ गए हैं तो इसमें तो इसकी वैल्यू नहीं आ सकेगी। बी के लिए ये हो सकता है कि एक्स माइनस वन को ज़ीरो पुट कर दिया जाए तो ए और सी जो है वो ख़त्म हो जाएंगे, बी की वैल्यू आ जाएगी। सी के लिए है कि x minus two zero put कर दिया जाए तो ए वाला भी पार्ट ख़त्म हो जाएगा, बी भी ख़त्म हो जाएगा, सी की वैल्यू आ जाएगी। यानी कि इस यहाँ पर इसका इक्वेशन है कि बी और सी की डायरेक्ट वैल्यूज़ आ सकती हैं लेकिन ए की डायरेक्ट वैल्यू नहीं आ सकती। तो ऐसा करते हैं कि बी और सी की वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं, फिर ए की वैल्यू पे जाएंगे। तो ऐसा करते हैं, फॉर बी पुट ऐसा फैक्टर जो बी के साथ नहीं है बाकी सब के साथ है, वो है x minus वन, इसको जीरो पुट कर दें, x की वैल्यू आ जाएगी वन। तो टू इंप्लाइज ये x की वैल्यू टू में पुट कर दें तो यहां आएगा One square minus three into one plus one. अच्छा, अब होगा ये कि आप देख रहे हैं कि ये चूंकि हमने x माइनस वन को ज़ीरो पुट किया हुआ है तो ये इसको ज़ीरो कर देगा और ये भी ज़ीरो हो जाएगा, तो b की जो है वो सिर्फ रह जाएगा b। तो इसका मतलब ये हुआ कि ज़ीरो इंटू ए प्लस, अच्छा x माइनस टू है, x की वैल्यू वन है, तो यहाँ आएगा one minus two into b plus zero into c. तो देखें वन का square one minus three plus one, ये भी ज़ीरो, तो यहाँ आ जाएगा, यहाँ ब्रैकेट में अंदर आएगा माइनस वन इंटू बी और प्लस ज़ीरो। अच्छा, अब सिंप्लीफाई कर लें इसको अगर तो, तो ये रहा वन प्लस वन टू, इधर रह जाएगा माइनस वन और ये माइनस बी। तो बी की वैल्यू दोनों तरफ नेगेटिव साइन कैंसिल कर दें, बी की वैल्यू जो है वन आ गई। हमने एक वैल्यू फाइंड की है बी, अब हम सी की वैल्यू फाइंड करेंगे तो हम देखेंगे कौन सा ऐसा फैक्टर है जो ए और बी के साथ है लेकिन सी के साथ नहीं है। तो चेक कर लेते हैं, ये देखें x माइनस टू ऐसा फैक्टर है जो ए और बी के साथ तो है, सी के साथ नहीं है। अगर x माइनस टू को जीरो पुट कर दिया जाए तो सी की वैल्यू आ सकती है। तो again put x minus two equal to zero, x equal to two, x minus two zero put कर देंगे तो वो ए वाला सारे जीरो कर देगा, बी को भी जीरो कर देगा और सी की वैल्यू आ जाएगी। तो टू इम्प्लाइज, टू इम्प्लाइज का मतलब ही हुआ कि जहां जहां x है वहां वहां आप टू पुट कर दें। तो ए वाला भी सारा ज़ीरो हो गया, बी वाला भी ज़ीरो हो गया, सिर्फ सी वाला रह गया। तो यहाँ आएगा two minus one zero power two है, two minus one power two है और ये साथ में बी आ गया, स्क्वायर है इधर। अच्छा, अब क्या होगा, सिंप्लीफाई कर लें इसको, टू का square four, three two are six plus one, ये यहाँ देखें टू माइनस वन क्या होगा वन, वन का square one, one into B, B आ जाएगा। तो यहाँ से यहाँ बी नहीं था, यहाँ सी था, तो ये थोड़ी सी हमें ध्यान रखना है कि हम सी के लिए काम कर रहे हैं, ये सी है नॉट द बी, तो यहाँ सी है। तो सिंप्लीफाई जब करेंगे तो इधर आएगा four plus one five, five minus x आ जाएगा, तो सी की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन। सी की वैल्यू माइनस वन आ गई। तो डायरेक्टली तो हमने बी और सी की वैल्यू फाइंड कर ली, बट अब ए के लिए हमें ये पूरी की पूरी जो इक्वेशन है इसको एक्सपेंड करना पड़ेगा। आइए उसको फर्दर सॉल्व करते हैं। Now for a two implies left hand side तो एज इट इज रहेगी, x square minus three x plus one, और जो राइट हैंड साइड है x minus one whole square है, उसको सॉल्व करना पड़ेगा। अच्छा इधर देखें टू में देखें ज़रा, ये x minus one into x minus two है, इसको हल करना पड़ेगा। थोड़ी सी कर लेते हैं कैलकुलेशन, इधर ये आ जाएगा और प्लस जस्ट हमने x माइनस वन को मल्टीप्लाई किया x माइनस टू के साथ, और इधर x माइनस टू है और इधर b है, और यहाँ पर स्क्वायर था x माइनस वन का, तो क्या बनेगा, फार्मूला अप्लाई कर दें, x square plus one minus two x, और इधर c आ गया, x minus one whole square, x square plus one square minus two into x into one, तो ये बनता है हमारे पास। अब देखें x square minus three x plus one, ये आएगा x square minus two x minus x plus two into a plus x minus two into b plus x square minus two x plus one ये आ गया। अब ये करेंगे कि थोड़ा और इसको एक्सपेंड कर देंगे तो क्या बनेगा देखें, x square minus three x plus one. अच्छा यहाँ देखें ज़रा, ये बनता है x square minus three x plus two into a plus x minus two into b plus x square minus two x plus one into c. अब इसको सेपरेट कर दें, a x square minus three a x plus two a और plus b x minus two b और इधर आ जाएगा plus c x square minus two c x plus one. अलग अलग कर दें। इधर देखें वन के साथ इधर एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है बेसिकली वन है, एक्स के साथ थ्री है और ये वन हो गया एक्स पावर ज़ीरो। अच्छा ऐसा करते हैं, ये देखें एक्स स्क्वायर वाले अलग कर दें और जो एक्स वाले हैं ये एक्स वाले हैं, तो ऐसा करते हैं एक्स स्क्वायर बाहर रख लेते हैं, अंदर आ जाएगा a plus c plus x जब कॉमन लेंगे तो यहाँ आएगा minus three a plus b minus two c और यहाँ पर आ जाएगा plus two a minus two b और ये आ गया। यहाँ पर देखें अगेन कैलकुलेशन जो एरर है वो नहीं होना चाहिए। यहाँ देखें सी को मल्टीप्लाई जब किया एक्स स्क्वायर के साथ तो ये आ गया सी एक्स स्क्वायर, फिर सी को मल्टीप्लाई किया टू एक्स के साथ तो माइनस टू सी एक्स और यहाँ सी इंटू वन होना चाहिए सी, ये सी आ गया। तो यहाँ देखें यहाँ भी ये क्या बनेगा हमारे पास है सी बनेगा और ये कांस्टेंट्स हैं सारे के सारे। ये हमने इसको एक्सपेंड किया, सिंप्लीफाई किया और एक proper ऑर्डर में लिख लिया, यानी एक्स स्क्वायर के लिहाज से लिखा, एक्स के लिहाज से लिखा और कांस्टेंट्स लिख लिए। अब हम दोनों तरफ कंपैरिजन करेंगे, कोएफिशिएंट्स को कंपेयर करेंगे। ये भी एक स्ट्रेटजी होती है, मेथड होता है। तो करें कंपैरिजन।
Comparing coefficients on both sides. तो पहले एक्स स्क्वायर वाले जो कोएफिशिएंट्स हैं वो कंपेयर करते हैं। तो देखें इधर जो है, इधर हमारे पास एक्स के साथ वन है और इधर ए प्लस सी है। इसका मतलब ये हुआ कि one is equal to A plus C, एक इक्वेशन तो ये आ गई, ठीक हो गया। उसके बाद ये है कि फिर एक्स वाले करते हैं, ज़रा कोएफिशिएंट कंपेयर करते हैं, तो इधर आएगा माइनस थ्री, उधर क्या आ गया minus three A plus B minus two C, तो minus three A plus B minus two C. अच्छा, जो कॉन्स्टेंट्स हैं यानी एक्स पावर ज़ीरो वाले वो क्या हैं, इधर वन है और उधर क्या है two A minus two B plus C. अच्छा, अब बात यह है हमारे पास हमें सिर्फ ए की वैल्यू चाहिए, तो जो पहली इक्वेशन हमने बनाई है, फॉर एग्जांपल देखें ये जो इक्वेशन है हमारे पास है, अगर इसको नाम दे दिए जाएं, इसे कह दिया जाए इक्वेशन नंबर थ्री, ये आ गई फोर, ये आ गई फाइव। तो मैं ऐसा करूंगा कि मैं सिर्फ सी की वैल्यू पुट कर दूंगा, ए की वैल्यू आ जाएगी। तो थ्री इम्प्लाइज यहाँ one is equal to A और सी की वैल्यू हमने क्या निकाली थी, माइनस वन, तो यहाँ पर सी की वैल्यू पुट कर दें माइनस वन, तो यहाँ से देखें उधर ले जाएं तो ए की वैल्यू आ जाएगी टू। ए की वैल्यू हमने सिर्फ पहली इक्वेशन को यूज़ किया, इक्वेशन नंबर थ्री को, तो हमारे पास ए की वैल्यू आ गई, क्योंकि सी की वैल्यू हमारे पास पहले से मौजूद थी। तो अब, अब ये है कि हमने तीनों वैल्यूज फाइंड कर ली, ए बी और सी, हम उन्हें वहां पुट करेंगे और हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो कहां पुट करना है, इक्वेशन नंबर वन में। This implies one implies equation number जो वन थी वहां पर हमने ये सब कुछ है पुट करना है। क्या थी equation number one, x square minus three x plus one.
ए की वैल्यू आपने फाइंड की हुई है टू, तो लिख दें two over x minus one plus, अच्छा अब जो बी की वैल्यू आपने फाइंड की थी वो थी वन, तो इधर आएगा one over x minus one square और प्लस सी की वैल्यू हमने फाइंड की थी minus one, minus one over x minus है टू। तो इसको हम यूं तरह से भी लिख सकते हैं, तो ये हुआ कि इसको, इसको हमने Partial Fractions में ट्रांसफॉर्म कर दिया। क्वेश्चन जो था वो इस तरह से था कि एक फ्रैक्शन हमें, अलजेब्राइक फ्रैक्शन हमें गिवन थी और उसके डिनोमिनेटर में Repeated Linear Factors थे, तो हमने capital A, capital B, capital C उनको पुट किया और फिर हमने उसको सिंप्लीफाई जब किया तो बी और सी की डायरेक्ट वैल्यूज आ गई, लेकिन ए की वैल्यू लाना वहां से पॉसिबल नहीं था क्योंकि वो ऐसा फैक्टर नहीं था जो बी और सी को रिमूव कर सके और ए की वैल्यू आ सके। फिर हमने उसको एक्सपेंड कर दिया, जब एक्सपेंड किया तो उसको ऑर्डर में लिखा, हमने एक्स स्क्वायर के जो कोफिशिएंट्स हैं अलग कर दिए, एक्स वाले अलग कर दिए और कॉन्स्टेंट्स को सेपरेट कर दिया। फिर हमने एक टेक्निक अप्लाई की कंपेयरिंग द कोफिशिएंट्स और वहां से हमें ए की वैल्यू हासिल हो गई और फिर हमने उसको ओरिजिनल जो हमें क्वेश्चन गिवन था उसके अंदर पुट किया और हमारे पास फाइनल आंसर आ गया।